नमस्कार दोस्तों, बहुत साथ आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं 5G और 4G के ऊपर। जी हाँ दोस्तों, 5G क्या इंडिया में आ गया है या आने वाला है या 4G ही अभी आगे तक चलता रहेगा, तो इसी टॉपिक पर हम बात करेंगे और ये भी जानेंगे कि 5G या 4G कौन सा फ़ोन लेने में हम अपने पैसों की बर्बादी कर रहे हैं। दोस्तों जैसा कि हम सभी लोग आजकल डिबेट में लगे हुए हैं, सभी लोगों में आजकल बातें चलती रहती है कि 5G आने वाला है, 5G kab launch hoga, क्या हमें 5G phone ले लेना चाहिए, क्या हमारे फ़ोन में 5G चलेगा या नहीं, क्या 5G की स्पीड ज़्यादा होगी या नहीं होगी। और आपने इसी बीच में अब तरह तरह की वेबसाइट के ऊपर अब 5G के फ़ोन्स के बारे में भी सर्च करना शुरू कर दिया होगा कि कौन-कौन से 5G phone अब इंडिया में लॉन्च होने रहे, हो रहे हैं या होने वाले हैं। लेकिन आपने देखा होगा कि 5G phone की जो प्राइस है वो तीस हज़ार, पैंतीस हज़ार इससे ज़्यादा ही आपको मिल रहे होंगे। तीस हज़ार के आसपास तो है ही तकरीबन सभी फ़ोन्स की प्राइस जो भी 5G के अंदर फ़ोन आ रहे हैं। और ज़्यादातर जो अच्छे अच्छे फ़ोन हैं उनकी महंगी महंगी प्राइस है और हम उनको अब बहुत से लोग लेने के चक्कर में भी लगे हुए हैं। कोई इंस्टॉलमेंट पे लेगा, कोई किसी तरह से लेगा, कोई अपना 4G जो उनका फ़ोन चल रहा है उसको बेचेगा और वो 5G phone के चक्कर में जाएगा। लेकिन क्या वाकई अभी इंडिया में 5G आ गया है, इस और भी हमें ध्यान देने की ज़रूरत है। तो दोस्तों यहाँ पर हम बात करेंगे इसी टॉपिक पर। तो दोस्तों देखिए, हम 5G phone की प्लानिंग तो करने लगे हैं, 5G phone की बातें भी करने लगे हैं, उसके बारे में हम सर्च भी करने लगे हैं और रिसर्च भी करने लगे हैं और बहुत से लोग तो ले भी चुके होंगे। लेकिन यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि क्या 5G phone अभी अगर आप ले लेते हैं तो क्या वो आज से ही चल जाएगा? जी नहीं, 5G को इंडिया में आने में अभी बहुत ही टाइम है। देखिए यहाँ पर हम यहाँ पर सर्च करते हैं कुछ चीज़ कि 5G phone India me kab launch hoga, ठीक है, हम यहाँ पर सॉरी 5G India me kab launch hoga 5G। तो देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कुछ साइट्स यहाँ बता रही हैं कि 5G phone जो है वो 2020 के एंड में या 21 में आएगा, लेकिन जहाँ तक चांसेस है 2021 के मिडिल में यानी कि बीच में आएगा। और बहुत सी यहाँ पर साइट्स जो न्यूज़ साइट्स में वो भी उसके अंदर भी ये चीज़ आ रही है कि 5G launch होने में, इंडिया में लॉन्च होने में अभी थोड़ा टाइम भी लग सकता है। हालांकि जियो ने पूरी तैयारी कर ली है, लेकिन अभी इसके अंदर बहुत टाइम है और तकरीबन एक डेढ़ साल अभी इसको लग जाएगा 5G को इंडिया में आने के लिए। तो अगर आप आज 5G का फ़ोन ले लेते हैं और 5G जब इंडिया में आएगा डेढ़ साल या एक साल बाद प्रॉपर तरीके से जब वो चलेगा, तो जब तक तो जो भी आज फ़ोन आप ख़रीदेंगे उससे अच्छे अच्छे मॉडल्स और भी दूसरी कंपनीज़ या वही कंपनी निकाल चुकी होगी और यकीन मानिए उससे भी बहुत कम रेट के अंदर आगे चल के 5G फ़ोन्स आने लगेंगे। तो दोस्तों जब अभी तक 5G phone का कोई आ, लेने का कोई तुक ही नहीं बनता, कोई 5G India के अंदर है ही नहीं। हाँ, अभी बेंगलुरु वगैरह के अंदर कहीं ट्रायल तौर पर चल रहा था 5G और शायद वहाँ पर आ भी चुका है, लेकिन पूरी इंडिया में अभी आने में इसको बहुत टाइम लगेगा।
और कम से कम यहाँ पर एक से डेढ़ साल लग जाएगा पूरी तरह से 5G को इंडिया में आने के लिए। तो आप अगर आज की डेट में 5G phone लेकर अगर खुश हो रहे हैं तो आपको ये खुश होने वाली बात नहीं है, क्योंकि आपने अपना पैसा वेस्ट कर दिया है। अगर आप 5G phone आप ले रहे हैं या लेने की सोच रहे हैं तो आपके पैसे की बर्बादी हो जाएगी। दोस्तों, अगर आप फ़ोन लेना ही चाहते हैं तो 4G phone, कोई अच्छा 4G phone ले लीजिए, क्योंकि अभी एक डेढ़ साल तक आपको उसी की ज़रूरत पड़ेगी और फोर 4G की स्पीड ही अच्छी यहाँ पर आपको मिलने लग जाएगी कुछ ही टाइम में। जब 5G launch होगा उस उस टाइम तक तो एक साल बाद बहुत ही अच्छे अच्छे फ़ोन आगे भी चल के लॉन्च होने लग जाएंगे और सभी कंपनीज कंपटीशन के ऊपर सस्ते सस्ते फ़ोन, सस्ते सस्ते 5G phone launch करने लगेगी। तो अभी आप तीस पैंतीस हज़ार का 5G phone लेकर अपने पैसे की बर्बादी मत कीजिए। अभी अगर आपको फ़ोन लेना है तो अभी कोई अच्छा सा 4G phone ले सकते हैं और अपने पैसे को बचा सकते हैं। और जब 5G phone पूरी तरह से इंडिया में लॉन्च हो जाए तो आप जब जाकर दूसरी कंपनियों में कंपैरिजन कीजिएगा कि कौन सा अच्छा फ़ोन 5G का आ चुका है और उसी आधार पर आप लेटेस्ट फ़ोन लीजिएगा, ना कि आज की डेट में लेकर 5G phone आप लेकर अपने पैसों को वेस्ट कीजिए। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसे लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर कोई सवाल हो तो हमसे कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक भी कीजिए, अपने दोस्तों परिवार के साथ इसे शेयर भी कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और उसके बाद घंटी के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहें। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।